तो फ्रेंड शुरू करते हैं आज की स्टोरी once upon a time there was a girl named Michelle एक बार की बात है, Michelle नाम की एक लड़की थी once upon a time there was a girl named Michelle एक बार की बात है, Michelle नाम की एक लड़की थी Michelle was a good girl, however, her parents were very strict Michelle एक अच्छी लड़की थी, हाला कि उसके माता पिता बहुत सक्त थे Michelle was a good girl however her parents were very strict Michelle एक अच्छी लड़की थी लेकिन हाला कि उसकी माता पिता बहुत सक्त थे They always scolded her over small things वे हमेशा उसे चोटी चोटी बातों पर डाटते थे They always scolded her over small things यानि वे हमेशा चोटी चोटी बातों पर डाटते थे एक दिन Michelle बाहर जाना चाहती थी One day Michelle wanted to go out जाना चाहती थी But her parents weren't letting her go लेकिन उसके माता पिता उसे जाने नहीं दे रहे थे We can't let you go Her mother shouted We can't let you go Her mother shouted यानि हम तुम्हें नहीं जाने दे सकते हैं उसकी माँ चिल्लाई तुम्हारा कमरा अच्छे से साफ नहीं है तुम यही रहो और इस गंकी को साफ करो उसकी माने गुस्से में कहा मिशेल ने चुपके से निकलने का फैसला किया मिशेल ने चुपके से निकलने के लिए मिउस करेंगे मिशेल डिसाइडिट टु स्नीक आउट यानि मिशेल ने चुपके से निकलने का फैसला किया मिशेल डिसाइडिट टु स्नीक आउट अगले दिन वो अपने मात पिता को बताय बिना घर से निकल गई इस English में बोलेंगे, next day she left the house without telling her parents, next day she left the house without telling her parents, यानि अगले दिन वो अपने मात पिता को बताये भीना घर से निकल गई, next day she left the house without telling her parents, अगली सुबा जब उसकी माँ मिशेल को देखने उसके कमरे में गई, the next morning when her mother went to Michelle's room to check on her, अगली सुबा जब उसकी माँ मिशेल को देखने उसके कमरे में गई, उसने देखा Michelle जा चुकी थी, उसने देखा कि Michelle जा चुकी थी, वो उससे उस पर बहुत सक्त रहने के लिए माफी माँ मांगना चाहती थी, too late, यानि बहुत देर ओ चुकी थी, but it had been too late. Michelle कहीं नहीं मिल रहे थी. Michelle was nowhere to be found. Michelle was nowhere to be found, यानि Michelle कहीं नहीं मिल रहे थी, Michelle was nowhere to be found. उसके माता-पिता ने उसे धूनने की बहुत कोशिश की. Her parents tried very hard to find her, her parents tried very hard to find her, यानि उसके माता-पिता उसे ढूनने की बहुत कोशिश की, लेकिन वे उसे नहीं ढून पाए, but they couldn't find her, but they couldn't find her, लेकिन वे उसे नहीं ढून पाए, उन्हें जल्दी अपनी गलती का अहसास हो गया, they soon realized their mistake, they soon realized their mistake, लेकिन तब तक देर हो गई थी, but by then it was too late, but by then it was too late, लेकिन तब तक देर हो गई थी, they kept waiting for her to come back, वे उसके वापस आने का इंतिजार करते रहे, वे उसके वापस आने का इंतिजार करते रहे, they kept waiting for her to come back, लेकिन वो कभी वापस नहीं आई, but she never came back, but she never came back, लेकिन वो कभी वापस नहीं आई, but she never came back, so friends, आज की यह जो स्टोरी है, यह बस इतनी है, और अगर आपको यह तरीका पसंद हो, अगर आप इस तरह के और भी वीडियोस देखना चाहते हो, तो comments work में जरूर बताना, और अगर सच में आप इस तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं, तो लाइक तो जरूर कर देना, अगर अच्छे व्यूज आते हैं, मतलब आप अच्छे से लाइक करते हो, तो हम और भी इस तरह की वीडियोस बनाएंगे, So friends, अगर विडियो छे लगेत तो क्याताि एक है, प्राइब लिची है आते हैs, इस प्रेपी लोडियोश देखना चाहते है, तो जो हम विक सम्सेखने।